नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे N C E R T कक्षा नौवीं की भारत और समकालीन विश्व फर्स्ट के नाम से जो आपकी बुक है उसी पर हम लोग थे। तो इसमें आपका पांच चैप्टर हम लोग खत्म कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे किसान और काश्तकार, ये आपका छठवां चैप्टर है। ठीक है, याद रखिए अगर आप स्टेट PCS या फिर ias यानी कि सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो आप NCERT समय रहते हुए पढ़ लें, क्योंकि इसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है। आप सोचें कि बिना NCERT पढ़े कुछ हो जाए तो कुछ नहीं होने वाला है। ठीक है, तो इसलिए अभी समझ जाए और समय रहते हुए अगर पढ़ लें तो बेहतर रहेगा। और मेरा मेरी तरफ से एक ही सलाह है, कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की पढ़े, और फिर भी अगर आपके पास टाइम नहीं है, आपको लगता है नहीं मेरे पास टाइम नहीं है, तो नौवीं से बारहवीं तक तो पढ़ना आपको जरूरी है। जो कक्षा छठवीं से बारहवीं, कक्षा छठवीं से आठवीं तक की है वो तो बहुत छोटी बुक्स हैं और बहुत सरल शब्दों में लिखी गई हैं, तो आप एक सप्ताह में भी खत्म कर सकते हैं उनको। तो उन्हें पढ़ लें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक सप्ताह बहुत दिन नहीं होते हैं, तो थोड़ा बेस अच्छे से मजबूत हो जाएगा अगर कक्षा छठवीं से आठवीं तक की भी आप लोग साथ में ले लें। ठीक है, और सभी बुक्स आपकी टेलीग्राम चैनल पर डाल दी गई हैं, अगर आप नहीं खरीद सकते हैं तो वहाँ से डाउनलोड करके, अगर आपकी तरफ नहीं मिल रहे हैं, किसी ग्रामीण क्षेत्र से हैं आप लोग, तो उसे निकलवा सकते हैं प्रिंट आउट के रूप में। ठीक है, बड़े धैर्य के साथ सुनना है आपको, सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको। पिछले दो अध्यायों में आप वनों और चारागाहों के बारे में पढ़ रहे थे और उन उनके बारे में भी जो इन स्रोतों से रोजी रोटी अर्जित करते हैं। आपने झूम खेती करने वालों, चरवाहों और जनजातीय समूहों के बारे में भी पढ़ा है। आपने जाना कि किस तरह वनों और चारागाहों को आधुनिक सरकार ने नियंत्रित करना शुरू कर दिया किया और उनकी पाबंदियों से उन पर भी असर पड़ा जो इन संसाधनों पर आश्रित थे। इस अध्याय में हम आप विभिन्न देशों के खेतीहर समुदायों के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ एक और इंग्लैंड के छोटे किसान कॉटेजर और अमेरिका के गेहूं उत्पादकों और बंगाल के अफीम उत्पादक किसानों के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। वहीं दूसरी तरफ आप जानेंगे कि आधुनिक खेती की शुरुआत का विभिन्न देहाती समूहों पर क्या प्रभाव पड़ा, यह भी कि विश्वव्यापी पूंजीवादी बाजार से जुड़ने का दुनिया के अलग अलग इलाकों पर क्या प्रभाव पड़ता है। इन विभिन्न स्थानों की तुलना से आप यह जान पाएंगे कि इन स्थानों का इतिहास एक दूसरे से भिन्न होते हुए भी एक प्रक्रिया के रूप में कितना मिलता जुलता रहा है। आइए इस प्रकार की शुरुआत इंग्लैंड से ही करें, जहां कृषि क्रांति ने पहली दशक दस्तक दी थी।
इंग्लैंड में आधुनिक खेती की शुरुआत पहली जून अठारह सौ तीस की घटना है। इंग्लैंड के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र के एक किसान ने अचानक पाया कि उसके बाड़े में रात को आग लगने से पुआल सहित सारा खलिहान जलकर राख हो गया। बाद के महीनों में इस तरह की कई घटनाएं दूसरे जिलों में भी दर्ज की गई। कहीं सिर्फ पुआल जल जाती और कहीं तो पूरा पूरा फार्म हाउस ही स्वाहा हो जाता था। फिर अट्ठाईस अगस्त उन्नीस अठारह सौ तीस अट्ठाईस अगस्त अठारह सौ तीस के दिन इंग्लैंड के ईस्ट केंट में मजदूरों ने एक थ्रेशिंग मशीन को तोड़कर नष्ट कर दिया। इसके बाद दो साल तक दंगों का दौर चला, जिसमें तोड़ फोड़ की ये घटनाएं पूरी दक्षिणी इंग्लैंड में फैल गई। इस दौरान लगभग तीन सौ सतासी थ्रेसिंग मशीनें तोड़ी गईं। ये थ्रेसिंग मशीनें वही होती हैं जिनसे आप लोग अनाज निकालते हैं, ठीक है। किसानों को धमकी भरे पत्र मिलने लगे कि वे इन मशीनों का इस्तेमाल करना बंद कर दें, क्योंकि इनके कारण मेहनत कसों की रोजी छीनी गई है। ज्यादातर खतों पर कैप्टन फ्रैंक नाम के किसी आदमी के दस्तखत होते थे। जमींदारों को यह खतरा सताने लगा कि कहीं हथियारबंद गिरोह रात में उन पर हमला भी ना बोल दें। इस चक्कर में बहुत सारे जमींदारों ने तो अपनी मशीनें खुद ही तोड़ डाली। जवाब में सरकार ने सख्त कार्रवाई की। जिन लोगों पर शक था वे दंगे में लिप्त हैं, उन्हें फौरन गिरफ्तार कर लिया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर उन्नीस सौ छिहत्तर लोगों पर मुकदमा चला, नौ को फांसी दी गई और पाँच सौ पाँच को देश निकाला किया गया, जिनमें से चार सौ पचास को ऑस्ट्रेलिया भेज दिया गया। लगभग छह सौ चवालीस लोगों को बंदी बनाया गया। इस पूरी सी कहानी का मतलब एक ले लीजिए आप लोग। आपके यहाँ हार्वेस्टर आता है फसल काटने के लिए। अब जैसे हार्वेस्टर आता है तो आपके किसान, आपके गांव में जो भी मजदूर होते हैं खेतीहर, वो बेरोजगार हो जाते हैं, क्योंकि आप फसल कटवा लेंगे हार्वेस्टर से तो उन्हें कोई रोजगार भी नहीं मिलेगा। तो वो क्या करेंगे, एक यूनियन बना के आपकी फसल को जलाने लगे और जो हार्वेस्टर होते उसकी तोड़ फोड़ करने लगे, किसानों को मारपीट करने लगे। तो ऐसी ही घटना आपकी यहाँ घटी इंग्लैंड में, ठीक है। बिल्कुल यही सेम घटना है, कोई दूसरी घटना नहीं है। इसी से आप लोग जोड़कर देख सकते हैं।
इन खेतों में मौजूद कैप्टन फ्रैंक एक मिथकीय नाम था जो स्वयं के नाम पर दंगे करने वाले आखिर थे कौन? वे थ्रेसिंग मशीनों को तोड़ने पर क्या आमादा थे? वे किस बात का विरोध कर रहे थे? इन सवालों का जवाब जानने के लिए हम हमें अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी के दौरान इंग्लैंड की खेती में आए बदलाव को देखना होगा। यहाँ कुछ शब्द नए शब्द हैं, इन्हें भी देख लीजिए। बाड़ाबंदी, पारंपरिक खुली जमीनों पर निजी बाड़ लगाने की ऐतिहासिक प्रक्रिया होती थी आपकी बाड़ाबंदी। कॉमन्स, पारंपरिक समाजों में साझा सामुदायिक जल जंगल जमीन। खुले खेतों और कॉमन्स का दौर। अठारहवीं सदी के अंतिम वर्षों और उन्नीसवीं सदी के शुरुआती दौर में इंग्लैंड के देहाती इलाकों में नाटकीय बदलाव हुए। पहले इंग्लैंड का ग्रामीण क्षेत्र काफी खुला खुला हुआ करता था। ना तो जमीन भूस्वामियों की निजी संपत्ति थी, न ही उनकी बाड़ाबंदी की गई थी। किसान अपने गांव के आसपास की जमीन पर फसल उगाते थे और साल की शुरुआत में एक सभा बुलाई जाती थी जिसमें गांव के हर व्यक्ति को जमीन के टुकड़े आवंटित कर दिए जाते थे। जमीन के टुकड़े समान रूप से उपजाऊ नहीं होते और कई जगह बिखरे होते हैं। कोशिश यह होती थी कि हर किसान को अच्छी और खराब दोनों तरह की जमीन मिले। खेती की इस जमीन के परे साझा जमीन होती थी। कॉमन्स की इस साझा जमीन पर सारे ग्रामीणों का हक होता था। यहाँ वे अपनी मवेशी और भेड़ बकरियां चराते थे। जलावन जलावन की लकड़ियां यानी कि जलाने की लकड़ियां बीनते थे। खाने के लिए कंदमूल फल इकट्ठा करते थे। जंगल में वे शिकार करते और नदियों ताल तलैयों में मछली पकड़ते। गरीबों के लिए तो यह साझा जमीन जिंदा रहने का बुनियादी साधन थी। इसी जमीन के बल पर वे लोग अपनी आय में कमी को पूरा करते, अपने जानवरों को पालते। जब किसी साल फसल चौपट हो जाती तो यही जमीन उन्हें संकट से उबारती थी। सीधा सा मतलब आप यहाँ इस तरह से समझ सकते हैं कि आपने क्या किया कि आपका पूरा गांव है, ठीक है, पूरी गांव की जमीन किसी एक के नाम नहीं है, यानी किसी एक किसान के नाम नहीं है। सब लोग पंचायत बुला के उस जमीन को सब किसान को दे दें कि आप इस बार आप लोग इस खेती पर फसल उगाओगे। उससे बोल दिया जाए दूसरे से कि आप इस खेती पर उगाओगे फसल। समझ सकते हैं कि मतलब ये मिलजुल कर खेती करना, ऐसा ही हुआ करता था पहले यहाँ भी। इंग्लैंड के कुछ हिस्सों में खुले खेतों और मुक्त और साझी जमीन की यह अर्थव्यवस्था सोलहवीं शताब्दी से ही बदलने लगी थी। सोलहवीं सदी में जब ऊन के दाम विश्व बाजार में चढ़ने लगे तो संपन्न किसान लाभ कमाने के लिए ऊन का उत्पादन बढ़ाने की कोशिश करने लगे।
इसके लिए उन्हें भेड़ों की नस्ल सुधारने और बेहतर चारागाहों की आवश्यकता हुई। नतीजा यह हुआ कि साझा जमीन को काट छाट कर घेरना शुरू कर दिया ताकि एक की संपत्ति दूसरे से या साझा जमीन से अलग हो जाए। साझा जमीन पर झोपड़ियां डालकर रहने वाले ग्रामीणों को उन्होंने निकाल बाहर किया और बाड़ाबंद खेतों में उनको उनका प्रवेश निषिद्ध कर दिया। यह बाड़ाबंदी की शुरुआत थी, यानी कि अब जमीनों को अपने आप में हथियाने लगे थे लोग। अठारहवीं शताब्दी के मध्य तक बाड़ाबंदी आंदोलन की रफ्तार काफी धीमी रही। शुरू में गिने चुने भूमि भूस्वामियों ने अपनी पहल पर ही बाड़ाबंदी की थी। इसके पीछे राज्य या चर्च का हाथ नहीं था। लेकिन अठारहवीं सदी के दूसरे हिस्से में बाड़ाबंदी आंदोलन इंग्लैंड के पूरे देहात में फैल गया और इसने इंग्लैंड के भूदृश्य को आमूल बदल कर रख दिया। सत्रह सौ पचास से अठारह सौ पचास के बीच साठ लाख एकड़ जमीन पर बाड़े लगाई गई। ब्रिटेन की संसद ने सक्रिय भूमिका निभाते हुए इन बाड़ों को वैधता प्रदान करने के लिए चार हजार कानून पारित किए। कितने? चार हजार। इस चित्र देख रहे हैं आप लोग। कैप्टन स्वयं आंदोलन अठारह सौ तीस से बत्तीस के दौरान इंग्लैंड की विभिन्न काउंटियों में तोड़ी गई थ्रेसिंग मशीनें। ईजे हॉब्सबॉम तथा जॉर्ज रूदी की पुस्तक कैप्टन स्विंग पर आधारित थी चित्र। तोड़ी गई मशीनों की संख्या थी और स्वयं आंदोलन के प्रभाव वाला चित्र था। ये देख रहे हैं, ये संख्या है और ये आपका बीच में आंदोलन का प्रभाव क्षेत्र है। यहाँ आपके कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लेते हैं क्या है। ये धमकी भरे खत काफी बड़े पैमाने पर भेजे जाते थे। कई बार इन खतों की भाषा काफी शालीन होती थी, जबकि कई बार बहुत कड़ी भाषा का इस्तेमाल किया जाता था। कुछ पत्र बड़े छोटे होते थे। देखें एक नमूना। श्रीमान, हम आपको यह बताना चाहते हैं कि अगर आपने अपनी थ्रेसिंग मशीन खुद नहीं तोड़ी तो हम अपने लोगों को भेजकर यह काम कराएंगे, सब लोगों की ओर से। सही समझ सकते हैं, इतने से मैं निपटा दिया। A J Hobsbawm of George Rode Captain Swing से लिया गया है। ठीक, एक बात आप लोग हमेशा याद रखा करिएगा, जहां पूरी एक पेज की जरूरत हो वहां सबसे एक दो लाइन में निपटाने की कोशिश किया करिएगा। यही तो आंसर राइटिंग है आपकी, यही तो क्वेश्चंस क्वेश्चंस को प्रभावी बनाती है आंसर को। जब आप आंसर राइटिंग करेंगे तो आपको पता है गांधी जी के बारे में आप दस पेज भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर गांधी जी के बारे में पूछ रहा है तो आपको सौ से दो सौ शब्द में लिखना है। दो सौ से ढाई सौ शब्द में अगर पूछ रहा है तो आपको उन्हें समेट कर मेन मेन चीजें, मतलब पूरा निष्कर्ष निकाल के जिस तरह से आप देखते हैं कि दही बनता है, दही में से निष्कर्ष क्या निकलता है? मक्खन। तो वही मक्खन निकालना है आपको और रख देना है। समझ में आया कि अगर कोई पचास शब्द बोल रहा है तो तुम ऐसा शब्द एक निकालो कि उस पचास शब्द की पूर्ति हो जाए। ठीक है, तो वही प्रभावी व्यक्ति होता है जो अपनी बात को शॉर्ट में कह देता है, और सबसे प्रभावी भी बात उसी की होती है। आगे बात करते हैं स्वयं की ओर से सख्त भाषा में भेजे गए खत का एक नमूना। श्रीमान, आपका नाम ब्लैक बुक में दर्ज ब्लैक हॉर्स की सूची में रखा गया है। आप और आप जैसे अन्य लोगों को सलाह दी जाती है कि अपना इरादा बताएं। आप हर अवसर पर जनता के विरोधी रहे हैं। आपको जैसा करना चाहिए था अभी तक आपने वैसा नहीं किया। स्वयं ये आपका कठोर पथ है, सख्त भाषा में। अब बात करते हैं अनाज की बढ़ती मांग। जमीन की को बाड़ा बंद करने की ऐसी जल्दीबाजी क्यों थी और इन बाड़ों का मतलब क्या था? नए बाड़े पुराने बाड़ों से भिन्न थे। जहां सोलहवीं शताब्दी के बाड़ों में भेड़ पालन का विकास किया गया, वहीं अठारहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में बाड़ाबंदी का उद्देश्य अनाज उत्पादन बढ़ाना हो गया और इसका संदर्भ में भी अलग था। एक नए दौर का सूचक अठारहवीं शताब्दी के मध्य से इंग्लैंड की आबादी तेजी से बढ़ी। सत्रह सौ पचास से उन्नीस सौ के बीच इंग्लैंड की आबादी चार गुना बढ़ गई। सत्रह सौ पचास में कुल आबादी थी आपकी इंग्लैंड की सत्तर लाख, जो अठारह सौ पचास में दो पॉइंट एक करोड़ यानी कि दो दशमलव एक करोड़, और उन्नीस सौ में ये पहुंच गई तीन करोड़। ठीक है, समझ सकते हैं। जाहिर है कि अब ज्यादा अनाज की जरूरत थी। इसी दौर में इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति भी होने लगा। बहुत सारे लोग रहने और काम करने के लिए गांव से शहरों का रुख करने लगे। खाद्यान्नों के लिए वह बाजार पर निर्भर होते गए। इस तरह जैसे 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 शहरी आबादी बढ़ी, वैसे वैसे खाद्यान्नों का बाजार भी फैलता गया और खाद्यान्नों की मांग के साथ उनके दाम भी बढ़ने लगे। ये तो आप भी जानते होंगे, या आपने ही देखा होगा कि गेहूं कितना रुपए किलो, आप लोगों ने देखा चार से पांच रुपए किलो देखा होगा बिकते हुए, फिर सात आठ हुआ, अब आप देख रहे हैं कि बीस प्लस हो चुका है। तो ये बढ़ता रहता है। जब किसी मांग की, आपने यही तो है डिमांड प्लस सप्लाई, जिस चीज की डिमांड ज्यादा होगी यानी कि मांग ज्यादा होगी उसकी कीमत बढ़ना स्वाभाविक सी बात होती है। ठीक है, अठारहवीं सदी के अंत में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच युद्ध शुरू हो गया, जिसकी वजह से यूरोपीय खाद्यान्नों के आयात सहित व्यापार बाधित हुआ। इसका नतीजा यह हुआ कि इंग्लैंड में खाद्यान्नों के दाम आसमान छूने लगे। इससे उत्साहित होकर भूस्वामी अपने बाड़ाबंद जमीन में बड़े पैमाने पर अनाज उगाने लगे। उनकी तिजोरियां भरने लगी और उन्होंने बाड़ाबंदी कानून पारित करने के लिए संसद पर दबाव डालना शुरू कर दिया। ये आप ग्राफ देख रहे हैं, इंग्लैंड और वेल्स में गेहूं के दामों का वार्षिक औसत सत्रह सौ इकहत्तर से अठारह सौ पचास के बीच, इस तरह से। यहाँ दो शब्द देख लीजिए, बुशेल क्षमता की माप, शिलिंग इंग्लैंड की एक मुद्रा का नाम है। बीस शिलिंग में एक पाउंड हुआ करता था, एक पाउंड बराबर बीस शिलिंग, ठीक है। ये बरस हो गया। इस तरफ आप इस तरह आप तरफ आप जाएंगे तो शिलिंग पिति बूस बुशेल। इस क्षेत्र को देख रहे होंगे आप। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में फ्रॉक का फॉक का देहाती इलाका है। अंग्रेज चित्रकार जॉन कॉन्स्टेबल की कृति है। कॉन्स्टेबल के पिता अनाज के बड़े व्यापारी थे। कॉन्स्टेबल का बचपन पूर्वी इंग्लैंड के ग्रामीण क्षेत्रों सफोक में बीता। इस क्षेत्र में बाड़ाबंदी का काम उन्नीसवीं सदी से काफी पहले पूरा हो चुका था। कॉन्स्टेबल के चित्र देहात के खुले जीवन को बड़े भावपूर्ण ढंग से उकेरते हैं। उनके चित्र में हमें ऐसे दौर से परिचित कराते हैं जब देहात का सीधा सरल और खुशनुमा जीवन अतीत की बात बनता जा रहा था और खुले खेतों की बा, बाड़ाबंदी की जा रही थी। इस चित्र में हम खेतों पर लगी बाड़ें देख सकते हैं, लेकिन इससे हम यह पता नहीं चलता कि तत्कालीन भूदृश्य कैसे बदला जा रहा था। कांस्टेबल के क्षेत्रों में हम आमतौर पर मेहनत कश जनता दिखाई नहीं देती, पर चित्र एक में पर नजर डालने पर पता चलता है कि सफोक ऐसे इलाकों से घिरा हुआ था जहां स्वयं दंगों के दौरान बड़े पैमाने पर थ्रेसिंग मशीनें तोड़ी गई थी। अब बात करते हैं बाड़ाबंदी का योग। इंग्लैंड के इतिहास में सत्रह सौ अस्सी का दशक पहले के किसी भी दौर से ज्यादा नाटकीय दिखाई हमें देता है। इससे पहले अक्सर यह होता था कि आबादी बढ़ने से खाद्यान्न का संकट गहरा जाता था, लेकिन उन्नीसवीं शताब्दी में इंग्लैंड में ऐसा नहीं हुआ। जिस तेजी से आबादी बढ़ी उसी हिसाब से खाद्यान्न उत्पादन में भी बढ़ा।
जनसंख्या की वृद्धि तेज रफ्तार के बावजूद अठारह सौ अड़सठ में खाद्यान्न की अपनी जरूरतों को का अस्सी प्रतिशत इंग्लैंड खुद पैदा कर रहा था, बाकी का आयात किया जा रहा था। इसमें खाद्यान्न उत्पादन में हुई यह वृद्धि खेती की तकनीक में हुई किसी नए बदलाव का परिणाम नहीं थी, बल्कि हुआ सिर्फ यह कि नई नई जमीनों पर खेती की जाने लगी। भूस्वामियों से ने मुक्त खेती, सार्वजनिक जंगलों, दलदली जमीनों, चारागाहों को काट छाट कर बड़े बड़े खेत बना दिए गए। सीधा सा मतलब है कि इस समय कोई खेती में तकनीकी में सुधार नहीं किया गया था कि कोई अच्छे बीज बो रहे हो इसलिए उत्पादन बढ़ गया हो, नहीं, बल्कि जो जंगल थे, जो सार्वजनिक जंगल थे, जो खेती थी, दलदली खेती थी, उन्हें भी अब आप लोग खेत बना रहे थे, उनमें भी खेती कर रहे थे। आपने देखा होगा कि आपके यहाँ जंगल खड़े रहते थे, तो आपने अच्छे बीजों का उपयोग करने की बजाय, उसमें तकनीकी का उपयोग करने की बजाय आपने उस जंगल को साफ करके उसे भी अपना खेत बना लिया है। समझ सकते हैं? तो आपका उत्पादन तो बढ़ गया, लेकिन आपने कोई सुधार नहीं किया अपनी उत्पादन क्षमता में, इसलिए बढ़ गया क्योंकि आपने और ज्यादा खेती करने लगे और ज्यादा क्षेत्रफल पर। ये चित्र देख रहे हैं, संसदीय कानूनों के तहत सार्वजनिक भूमि की बाड़ाबंदी अठारहवीं उन्नीसवीं सदी में ईजी हॉब्स बॉम तथा जॉर्ज रुद्दे की पुस्तक कैप्टन फ्रैंक पर आधारित थी। ये आपका पचास उससे अधिक है, ये आपका तीस से पचास है, फिर दस से पचास, पाँच से दस, पाँच से कम। यहाँ ये दिख रहा है गहरा लाल रंग, ये आपका है पचास से ज़्यादा। ये कैंट, नॉरफॉक, सरफॉक देख सकते हैं। आगे बात करते हैं, इस समय तक किसान खेती में उन्हीं सरल तकनीकों का इस्तेमाल कर रहे थे जो अठारहवीं सदी के प्रारंभ में बड़े पैमाने पर प्रचलित थी। सोलह सौ साठ के दशक में इंग्लैंड के कई हिस्सों में किसान सलजम और तिपतिया घास क्लोवर की खेती करने लगे थे। उन्हें जल्दी ही एहसास हो गया कि इन फसलों से जमीन की पैदावार बढ़ती है। फिर सलजम को पशु भी बड़े चाव से खाते थे, यानी कि पशु भी इन्हें खाते थे, इसलिए वे सलजम और तिपतिया घास की खेती नियमित रूप से करने लगे। बाद के अध्ययनों से पता चलता कि इन फसलों से जमीन में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है, जो फसल वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण थी। असल में लगातार खेती करने से जमीन में नाइट्रोजन की मात्रा घट जाती है, जिसके कारण जमीन की उर्वरता भी कम होने लगती है। सलजम और तिपतिया घास की खेती से जमीन में नाइट्रोजन की मात्रा फिर से बढ़ जाती थी।
जमीन फिर उपजाऊ हो जाती थी। इस तरह उन्नीसवीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में खेती में सुधार लाने के लिए किसान इन्हीं सरल तकनीकों का नियमित रूप से इस्तेमाल करने लगे थे। अब बाड़ाबंदी को एक दीर्घकालिक निवेश के रूप में देखा जाने लगा था और मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए लोग बदल बदल कर फसलें बोने लगे थे। बाड़ाबंदी से अमीर भूस्वामियों को अपनी जोत बढ़ाने और बाजार के लिए पहले से ज़्यादा उत्पादन करने की सहूलियत भी मिलती थी। एक बात आप भी अपना सकते हैं कि खेती यानी कि फसलें बदलते रहने से फसल की यानी कि खेती की उत्पादकता बढ़ती है, यानी कि उपजाऊ बनती है खेती। अगर आप एक ही एक फसल उगाएंगे तो उसकी उर्वरक क्षमता घट जाएगी। फिर आपका गरीबों पर क्या बीती इस समय। बाड़ाबंदी ने भूस्वामियों की तिजोरियां भर दी, पर उन लोगों का क्या हुआ जो रोजी रोटी के लिए कॉमन्स पर ही आश्रित थे। बाढ़ लगने से बाढ़ के भीतर की जमीन भूस्वामों भूस्वामी की निजी संपत्ति बन जाती थी। गरीब आप ना तो जंगल से जलावन की लकड़ियां बटोर सकते थे, ना ही साझा जमीन पर अपने पशु चरा सकते थे। वे ना तो सेब या फिर कंदमूल बीन सकते थे और ना ही गोश्त के लिए शिकार यानी कि मांस के लिए शिकार कर सकते थे। अब उनके पास फसल कटाई के बाद बची ठूंठों को बटोरने का विकल्प भी नहीं रह गया था। हर चीज पर जमींदारों का कब्जा हो गया और हर चीज बिकने लगी, और वह भी ऐसी कीमतों पर जिन्हें अदा करने की सामर्थ्य गरीबों के पास नहीं थी। जहां कहीं बड़े पैमाने पर बाड़ाबंदी हुई, खासतौर पर इंग्लैंड के मध्यवर्ती क्षेत्रों और आसपास के प्रांतों प्रांतों के यहाँ काउंटियों बोलते हैं, वहां गरीबों को जमीन से बेदखल कर दिया गया और उनके पारंपरिक अधिकार धीरे धीरे खत्म होते गए। अपने अधिकारों से वंचित और जमीन से बेदखल होकर वे नए रोजगार की तलाश में दर दर भटकने लगे। मध्यवर्ती क्षेत्रों से वे दक्षिणी प्रांतों की ओर जाने लगे। मध्य क्षेत्र में सबसे सघन खेती होती थी और वहाँ खेतीहर मजदूरों की भी भारी मांग थी, लेकिन अब कहीं भी गरीबों को एक सुरक्षित और नियमित रोजगार नहीं मिल पा रहा था। आप इनकी स्थिति हमारे यहाँ के जो आदिवासी थे उनसे ले सकते हैं। जब आदिवासियों से उनके पारंपरिक अधिकार छीन लिए गए, जंगलों से उन्हें निकाला जाने लगा, तो उनकी भी यही स्थिति हुई थी। वो दर दर भटकने यानी कि दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर हो चुके थे।
पुराने जमाने में आमतौर पर मजदूर भूस्वामियों के साथ ही रहा करते थे। वे मालिकों के साथ खाना खाते और साल भर उनकी सेवा टहल करते थे। यह रिवाज अठारह सौ तक आते आते समाप्त होने लगा। अब मजदूरों को काम के बदले दिहाड़ी दी जाती थी और काम भी केवल कटाई के दौरान ही होता था। जमींदार अपना मुनाफा बढ़ाने के लिए मजदूरों की दिहाड़ी की मद में कटौती करने लगे। काम अनिश्चित, रोजगार असुरक्षित और आय अस्थिर हो गई। वर्ष के बड़े हिस्से में गरीब बेरोजगार रहने लगे, यानी कि गरीबों की स्थिति बद से बदतर हो चुकी थी। फिर आपका थ्रेसिंग मशीन का आगमन। जिन दिनों नेपोलियन इंग्लैंड के विरुद्ध युद्ध छिड़े हुए था, उन दिनों खाद्यान्न के भाव काफी ऊंचे थे और काश्तकारों ने जमकर अपना उत्पादन बढ़ाया। मजदूरों की कमी के डर से उन्होंने बाजार में नई नई आई थ्रेसिंग मशीनों को खरीदना शुरू कर दिया। काश्तकार अक्सर मजदूरों के आलस, शराबखोरी और मेहनत से भी चुराने की जी चुराने की शिकायत किया करते थे। उन्हें लगा कि मशीनों से मजदूरों पर उनकी निर्भरता कम हो जाएगी। इसका मतलब ये भी रहता है, आपने देखा है, आप इसलिए कटवा लेते हैं हार्वेस्टर से कि आपको लगता है बरसात मौसम कब क्या हो जाए, फसल मेरी बर्बाद ना हो जाए, मजदूर मिले या नहीं, मजदूर काम करेंगे या नहीं। इसलिए आप एक सुरक्षित पक्ष देखते हैं कि जहां आपका फसल सुरक्षित हो जाए। ठीक है, तो यही ये लोग कर रहे थे। युद्ध समाप्त होने के बाद बहुत सारे सैनिक अपने गांव और खेत खलिहान में वापस लौट आए। अब उन्हें नए रोजगार की जरूरत थी, लेकिन उसी समय यूरोप से अनाज का आयात बढ़ने लगा, उसके दाम कम हो गए और किसी मंदी छा गई। चित्र दो में कीमतों का ग्राफ देखें, आपने ऊपर देखा था ना। बेचैन होकर भूस्वामियों ने खेती की जमीन को कम करना शुरू कर दिया। मांग करने लगे कि अनाज का आयात रोका जाए। उन्होंने मजदूरों की दिहाड़ी और संख्या कम करनी शुरू कर दी। गरीबों और बेरोजगार लोग काम की तलाश में गांव-गांव भटकते थे। जिसके पास अस्थायी सा, सा कोई काम था, उन्हें भी आजीविका खो जाने की आशंका रहती थी। यही वह दौर था जब देहात में कैप्टन फ्रैंक वाले दंगे फैले। गरीबों की नजर में थ्रेसिंग मशीन बुरे वक्त की निशानी बन गई आई थी। इन पॉइंटों को देख लीजिए। बाड़ाबंदी के कारण सार्वजनिक जमीन पर अधिकार समाप्त होने से एक किसान ने स्थानीय जमींदार को यह पत्र लिखा था, अगर कोई गरीब आदमी सार्वजनिक जमीन से आपकी एक भेड़ ले ले तो कानून उसके खिलाफ खड़ा हो जाएगा, लेकिन अगर आप सैकड़ों गरीबों की भेड़ बकरियां के चरने की जमीन छीन लेते हैं तो कानून कुछ नहीं करता। अगर गरीब आदमी आपसे कोई चीज छीन ले तो उसको फांसी दे दी जाती, जबकि अगर आप उस व्यक्ति की आजीविका छीन लें तो आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती। गरीब इस बात को किस तरह समझें कि कानून उनकी पहुंच से बाहर और सरकार उनके लिए कुछ नहीं कर सकती। ये तो आप लोग अभी भी देखते हैं कि सबसे ज्यादा गरीबी सताए जाते हैं, पर चाहे आपका कांस्टेबल से लेकर कोई नेता, कोई प्रशासन का अधिकारी हो, सब गरीबी को ही सताते रहते हैं। J M Neeson Commons commerce commoners right enclosures and social change सत्रह सौ से अठारह सौ तीस के बीच से होते थे। इसे भी देख लीजिए। इसके विपरीत बहुत से लेखकों ने बाड़ाबंदी के लाभों की भूरी भूरी प्रशंसा भी की है। खुले खेतों और बाड़ाबंदी की जमीन के बीच कोई तुलना नहीं की जा सकती। बाड़ाबंदी की व्यवस्था निश्चित रूप से खुले खेतों से बेहतर है। खुले खेतों के मामले में खेतीहर जंजीरों में जकड़ा रहता, वह मिट्टी या मूल्यों में कोई बदलाव नहीं ला सकता। उनकी हालत उन घोड़े उस घोड़े जैसी होती है जो अन्य घोड़ों के साथ बंधा होता है, यानी वह उनसे अलग होकर कुछ नहीं कर सकता और उनके बीच ही खून पान कर सकता है। यह आपके जॉन मेडल्टन अठारहवीं शताब्दी के एक लेखक ने लिखा है। इसमें निष्कर्षतः क्या कहा जा सकता है? इस तरह इंग्लैंड में आधुनिक खेती के आगमन से कई तरह के बदलाव आए। मुफ्त खेत समाप्त हो गए, मुफ्त खेत समाप्त हो गए, याद रखिए। वो किसानों के पारंपरिक अधिकार जो हुआ करते थे वे भी जाते रहे। अमीर किसानों ने पैदावार में वृद्धि और अनाज को बाजार में बेचकर मोटा मुनाफा कमाया और ताकतवर हो गए। गांव के गरीब बड़ी संख्या में शहरों की ओर पलायन करने लगे। कुछ लोग मध्यवर्ती क्षेत्रों को छोड़कर दक्षिणी प्रांतों का रुख करने लगे, जहां रोजगार की संभावना बेहतर थी। कुछ अन्य शहरों की ओर चल पड़े। मजदूरों की आय का ठिकाना न रहा, रोजगार असुरक्षित और आजीविका की स्रोत अस्थिर हो गए। सीधा सा मतलब है कि लोग शहरों की तरफ किस लिए जाते हैं? अच्छे स्वास्थ्य की सुविधा के लिए, पढ़ाई लिखाई के लिए और रोजगार के लिए। अगर आप इन्हें ग्रामीण क्षेत्रों में उपलब्ध करा दें तो कोई मजदूर नहीं जाएगा। और आप लोग जानते हैं कि जो प्राइवेट नौकरियां होती हैं इसमें स्थायी आपका नहीं होता है, कभी भी निकाल सकते हैं, आपको निकाला जा सकता है उस कंपनी से या जहां आप लोग काम कर रहे हैं। तो आपके मन में हमेशा डर भी रहता है कि कब निकाल दिया जाए, यहाँ से हम कब हट जाएंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं रोटी की टोकरी और रेतीला बंजर।
आइए अब जरा अटलांटिक के बाद अमेरिका चले। आइए देखें कि यहाँ आधुनिक खेती का विकास कैसे हुआ, किस तरह अमेरिका दुनिया की रोटी की टोकरी यानी कि ब्रेड बास्केट बनकर उभरा। उन इन बदलावों का अमेरिका के ग्रामीणों पर क्या प्रभाव पड़ा उसे भी देखते हैं। जब अठारहवीं सदी के अंत में इंग्लैंड में साझा जमीन को बाड़ाबंद किया जा रहा था, उस समय तक अमेरिका में बड़े पैमाने पर स्थायी खेती का विकास नहीं हुआ था। जहां अस्सी करोड़ एकड़ भूमि पर जंगल थे, वहीं आपके एक सौ अस्सी करोड़ एकड़ भूमि पर जंगल थी, याद रखिए, और साठ करोड़ एकड़ भूमि पर सिर्फ घास उगती थी इस समय। चित्र पांच से आप उस समय की प्राकृतिक हरियाली के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं। ये आपका उत्तरी अमेरिका का क्षेत्र है, ठीक है, याद रखिए। ये आपका जंगली हो गया, यहाँ आपका लंबी जो घास होती थी वो क्षेत्रफल है। ये आपका है छोटी घास, और ये रेगिस्तानी पेड़ पौधे यहाँ होते थे, ठीक है। ये आपका अटलांटिक महासागर है, यहाँ पे शांत महासागर लगा हुआ है। और ये दिख रहे हैं सावनी, ये यहाँ की क्रीक चिकारसो, ये यहाँ के स्थानीय निवासी थे। श्वेत आप्रवासियों के पश्चिमी विस्तार विस्तार प्रसार से पहले अमेरिका में जंगल और घास के मैदानों की स्थिति इस प्रकार थी। बेकर की पुस्तक इकोनॉमिक ज्योग्राफी खंड दो उन्नीस सौ छब्बीस में संकलित agriculture regions of North America से लिया गया है चित्र। जंगलों का करीब आधा और घास के मैदानों का एक तिहाई हिस्सा खेती के लिए साफ किया गया था। मानचित्र में आप उन्नीसवीं सदी के प्रारंभिक काल में अमेरिका के विभिन्न मूल कबीलों के निवास क्षेत्रों को भी देख सकते हैं। उस समय अमेरिकी भूदृश्य का ज्यादातर हिस्सा श्वेत अमेरिकियों के नियंत्रण में नहीं था। जो आप अभी देख रहे हैं ना श्वेत भारत श्वेत अमेरिकियों को, ये वहां प्रवासी के रूप में गए हुए थे। और उसके बाद अब आप देख सकते हैं कि अश्वेत यानी कि अश्वेत लोगों का तो पता ही नहीं चलता है, जहां देखो आप श्वेत श्वेत लोग देखते हैं। सत्रह सौ अस्सी के दशक तक श्वेत अमेरिकी वसावट पूर्वी तट की एक छोटी सी संकीर्ण पट्टी तक सीमित था। अगर आप उस समय अमेरिका की सैर पर निकलते तो आपको जगह जगह अमेरिका के मूल निवासियों के बड़े बड़े समूह मिलते थे। इनमें से कुछ घुमंतु थे और कुछ स्थानीय रूप से रहने वाले थे, स्थायी रूप से यहीं रहते थे। बहुत सारे समूह सिर्फ शिकार करके, खाद्य पदार्थ बीन कर और मछलियां पकड़कर गुजारा करते थे, अपने जीवन यापन करते थे। जबकि कुछ लोग मक्का, फलियों, तंबाकू, कुमड़े की खेती भी किया करते थे। अन्य समूह जंगलों, पशुओं को पकड़ने में माहिर थे। और सोलहवीं सदी में से से ही बनी वन बिलाव का फर यूरोपीय व्यापारियों को बेचने बेचते थे ये लोग। चित्र पांच में अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों में विभिन्न कबीलों की अवस्थिति को दर्शाया गया है। चुक चोकटाऊ, सेमिनोल, ये यहाँ की समूह है। इसको आप देख रहे होंगे। उन्नीस सौ बीस में अमेरिका के खेतीहर क्षेत्रों की स्थिति है। उन्नीस सौ बीस के दशक में प्रकाशित बेकर की पुस्तक इकोनॉमिक जियोग्राफी में संकलित लेखों के आधार पर लिया गया है। यह आपका घास वन पेटी हो गई, प्रशांत सागरीय उपोष्ण कटिबंधीय फसल पट्टी हो गई, ये रेगिस्तानी क्षेत्र हो गया, पर्वतीय पठार, ये रॉकी पर्वतमाला, ग्रेट प्लेस प्लेन्स गेहूं का क्षेत्र हो गया है, यहाँ सूखी घास और ये चारागाह इलाका हो गया, मक्के की पट्टी, मक्का और गेहूं की पट्टी, व्यवसाय पट्टी, उपोष्ण कटिबंधीय तट, यानी कि मतलब पूरा कब्जा कर लिया एक तरह से। जहाँ घास घास हुआ करते थे, वन हुआ करते थे, उनको साफ कर डाला। बीसवीं सदी आते आते यह भूदृश्य पूरी तरह बदल चुका था। श्वेत अमेरिकी पश्चिम की ओर फैल गए थे और उन्होंने वहां की जमीन को कृषि योग्य बना लिया था। इस प्रक्रिया में उन्होंने मूल कबीलों को उनकी जगहों से विस्थापित करके अलग अलग खेतीहर इलाके बना लिए थे। कृषि उत्पादन के विश्व बाजार में अमेरिका की तूती बोलने लगी थी। यह परिवर्तन कैसे संभव हुआ? अमेरिका में बसने वाले ये नए लोग कौन थे? खेती के इस प्रसार में से अमेरिका के मूल निवासी यानी कि इंडियन मूल के कबील कबीलाई समुदाय के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, उनमें भी हम लोग बात करेंगे। बात करते हैं पश्चिम की ओर प्रसार तथा गेहूं की खेती। अमेरिका में कृषि विस्तार का संबंध श्वेतों के पश्चिमी क्षेत्र में जाकर बसने से गहरे रूप से जुड़ा है। सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तिरासी तक के चले अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम और संयुक्त राज्य अमेरिका के गठन के बाद श्वेत अमेरिकी पश्चिमी इलाकों की तरफ बढ़ने लगे। याद रखिए, सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिका को आपकी आज़ादी मिल चुकी थी, चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को। थॉमस जेफरसन के अठारह सौ में अमेरिका का राष्ट्रपति बनने पर तक लगभग सात लाख श्वेत दर्रों के रास्ते अपलेशियन पठारी क्षेत्रों में जाकर बस चुके थे। समय पूर्वी तट से देखने पर अमेरिकी संभावनाओं से भरा दिखता था। वहां के बियाबानों को कृषि योग्य भूमि में बदला जा सकता था। जंगल से इमारती लकड़ी का निर्यात किया जा सकता था। खाल के लिए पशुओं का शिकार किया जा सकता था और पहाड़ियों से सोने और जैसे सोने जैसी धातु खनिज पदार्थों का दोहन किया जा सकता था। लेकिन इसमें एक समस्या थी। क्या समस्या थी? कि पहले यहाँ के अश्वेत जो निवासियों को निकाल बाहर किया जाए।
यहाँ जिनका कब्जा था अश्वेत लोगों का, उन्हें बाहर निकालने के बाद ही ये संभव हो सकता था। संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार ने अठारह सौ के बाद के दशकों में औपचारिक नीति बनाकर अमेरिकी इंडियनों को पहले मिसिसिपी नदी, ये वही नदी है जो पंचाकार पंछी के आकार का डेल्टा बनाती है, नदी के पार और बाद में और भी पश्चिम की तरफ खदेड़ना शुरू किया। इस प्रक्रिया में कई लड़ाइयां लड़ी गईं। इसमें आपके मूल निवासियों का जनसंहार किया गया, यानी कि उन्हें मारा गया, उनके गांव जला दिए गए। इंडियनों ने प्रतिरोध किया, कई लड़ाइयों में जीते भी, लेकिन अंततः उन्हें समझौता संधियां करनी पड़ी और अपना घर बार छोड़कर पश्चिम की ओर कूच करना पड़ा। यह आपका सत्रह सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ बीच के श्वेत आप्रवासियों का पश्चिम की ओर प्रसार देख सकते हैं आप लोग। पहले एक छोटा अश्वेत व्यक्ति यहाँ बसे हुए थे, देख सकते हैं छोटी सी, फिर उसके बाद इन्होंने विस्तार किया, फिर उसके बाद इस यहाँ पहुंचे इस तरह से। एक समय ऐसा है कि पूरे पर कब्जा कर लिया। इसका मतलब यही है कि आप किसी की जमीन पर थोड़ा कब्जा करते हैं, इसी तरह बढ़ाते बढ़ाते एक समय ऐसा आता है कि आप पूरी जमीन उसकी हत्या लेते हैं। तो यही यहाँ के श्वेतों ने किया अमेरिका में। इस चित्र को आप देख रहे होंगे, सीमांत क्षेत्रों में सौर मकान, घास के मैदान साफ करने के दौरान आप्रवासी किसान इस तरह के घर बनाते थे। इस क्षेत्र में मकान बनाने की लकड़ी का अभाव था। ये कहाँ से चित्र लिया गया? Fred Hult stand history in pictures collection N D I R S N D S U S U Fargo से लिया गया है चित्र। ठीक है, मूल निवासियों को की सही जगहों पर नए निवास बसने लगे। यहाँ की जो यहाँ के मूल निवासियों की जगहों पर इनके जो श्वेत व्यक्ति थे ये अपने घर बसाने लगे। प्रवासियों की लहर लहर पर लहर आती गई। अठारहवीं शताब्दी के पहले दशक तक ये प्रवासी अपलेशियन पठार में बस चुके थे और अठारह सौ बीस से अठारह सौ पचास के बीच इन्होंने उन्होंने मिसिसिपी की घाटी में भी पैर जमा लिया था। उन्होंने जंगलों को काट जलाकर, ठूंठ उखाड़कर खेत और घर बना लिए और फिर उन्होंने बाकी जंगलों का सफाया करके बाड़े लगा दिए। इस जमीन पर वह मक्का और गेहूं की खेती करने लगे थे। मक्का भी अच्छी मात्रा में आपका होता है अमेरिका में। सौड़, एक घास व मिट्टी का मिश्रण होता था सौड़। शुरुआती वर्षों में इस उर्वर जमीन पर किसानों ने अच्छी फसल पैदा की। जैसे ही एक जगह जमीन की पैदावार घट जाती, किसान बेहतर जमीन की तलाश में नई जगह चले जाते। इस तरह ये आपकी झूम खेती इसी तरह से तो होती है कि जब एक जगह उर्वरक जमीन पर खेती की जाती है, उसके बाद फसल की उत्पादन क्षमता घटने लगती है तो वो दूसरी जगह चले जाते हैं, उस जमीन को छोड़ देते हैं।
मिसिसिपी नदी के पार स्थित विशालकाय मैदानों में प्रवासी आबादी का प्रसार अठारह सौ साठ के बाद की घटना है। बाद के दशकों में यह समूचा क्षेत्र अमेरिका के गेहूं उत्पादन का एक बड़ा क्षेत्र बन गया था। अब जरा गेहूं उत्पादक किसानों के बारे में कुछ विस्तार से बात की जाए। देखा जाए कि इन किसानों ने किस तरह घास के मैदानों को अमेरिका की रोटी की टोकरी में तब्दील किया, उन्हें किन समस्याओं से जूझना पड़ा और इस प्रक्रिया के क्या परिणाम रहे हैं। ये आप देख रहे हैं चित्र। छुट्टी के दोपहर को सुस्ताना एक किसान परिवार। डकोटा के विशाल मैदानों का बीसवीं सदी के पहले दशक से में लिया गया ये चित्र है, ठीक है। फिर आपका गेहूं उत्पादन किसान, जो गेहूं उत्पादक थे किसान, उनके बारे में। उन्नीसवीं सदी के आखिरी सालों में अमेरिका के गेहूं उत्पादन में जबरदस्त वृद्धि हुई। इस दौरान अमेरिका की शहरी आबादी बढ़ती जा रही थी और निर्यात बाजार भी दिनों दिन फैलता जा रहा था। मांग बढ़ने के साथ गेहूं के दामों में भी उछाल आ रहा था। ये मांग और यानी कि डिमांड और सप्लाई क्या होती है, आपूर्ति, मांग और आपूर्ति, इसके बारे में आप इकोनॉमिक्स में यानी कि अर्थव्यवस्था में बहुत अच्छे से जानेंगे, उसमें अच्छे से हम लोग बात भी करेंगे। अभी आपको एक नॉर्मल जानकारी दे दूं कि जब किसी वस्तु की मांग बढ़ती है, जैसे आपने देखा कि टमाटर की बाजार में मांग बढ़ रही है तो उसकी कीमत बढ़ना स्वाभाविक बात रहती है। जब मांग घट जाती है तो उसकी कीमत घटने लगती है, ठीक। और या फिर उत्पादन बढ़ जाए और मांग कम हो जाए, यानी कि मांग उतनी ही बनी रहे और बाजार में टमाटर इकाई भर जाए तो भी आपकी उसकी कीमत गिर जाएगी, ठीक है। इन सब के बारे में हम लोग अर्थव्यवस्था के में विस्तार से बात करेंगे। इससे उत्साहित होकर किसान गेहूं उगाने की तरफ झुकने लगे। Railway के प्रसार से खाद्यान्नों को गेहूं उत्पादक क्षेत्रों से निर्यात के लिए पूर्वी तट पर ले जाने आसान हो गया, यानी कि इन्हें ले जाने आने के लिए भी सुविधा वाहनों की हो चुकी थी Railway की। बीसवीं बीसवीं शताब्दी की शुरुआत तक गेहूं की मांग में और भी वृद्धि हुई और प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गेहूं के विश्व बाजार में भारी उछाल आई। ये प्रथम विश्व युद्ध आपका उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच हुआ था, ठीक है। रूसी गेहूं की आपूर्ति पर रोक लगने के बाद गेहूं के लिए यूरोप अमेरिका पर ही आश्रित था। अमेरिका के राष्ट्रपति विल्सन ने किसानों से वक्तव्य की पुकार सुनने का आह्वान किया, यानी कि एक नारा था, खूब गेहूं उपजाओ, गेहूं ही हमें जंग जिताएगा। उन्नीस सौ दस में उन्नीस सौ दस में अमेरिका की चार दशमलव पाँच करोड़ एकड़ जमीन पर गेहूं की खेती की जा रही थी आपकी। नौ साल बाद गेहूं उत्पादन का क्षेत्रफल बढ़कर यहाँ सात दशमलव चार करोड़ यानी कि लगभग पैंसठ प्रतिशत ज़्यादा हो गया था। इसमें से ज़्यादातर वृद्धि विशाल मैदानों यानी कि ग्रेट प्लेन्स में हुई थी, जहां नित नए क्षेत्रों को जोता जा रहा था। गेहूं उत्पादन बहुधा बड़े किसानों के कब्जे में था। कई बड़े बड़े किसानों के पास दो तीन हजार एकड़ एक जमीन होती थी, यानी कि कुछ बड़ी ही मात्रा में। फिर आती आपकी नई तकनीकों का आगमन होता है। इसे देख रहे होंगे आप, ये सचल हल है। गौर करें कि हल का अगला हिस्सा एक छोटे से पहिए पर टिका हुआ है। इसमें पीछे की तरफ एक हत्था लगा हुआ है होता है, जिसकी मदद से हल को आगे पीछे चलाया जा सकता था। इस हल में बैल या फिर घोड़े जोते जाते थे, यानी कि बैल या फिर घोड़े की मदद ली जाती थी। गेहूं उत्पादन में हुई यह विलक्षण वृद्धि नई तकनीक का परिणाम था। उन्नीसवीं शताब्दी में नए प्रवासी जैसे जैसे नई जमीनों को अपने कब्जे में लेते गए, वैसे वैसे उन्होंने नई जरूरतों के मुताबिक अपनी तकनीक में भी बदलाव किया। जब वे लोग मध्य पश्चिम के घास मैदानों में पहुंचे तो उनके वे साधारण हल बेकार साबित हुए, जिनका वे पूर्वी तट पर इस्तेमाल किया करते थे। यहाँ के मैदानी घने घास से ढके थे, जिसकी जड़ें बहुत गहरी होती थी। इस सख्त जमीन को तोड़ने के लिए कई तरह के हल विकसित किए गए। स्थानीय स्तर पर विकसित इन हलों में कुल हल कुछ हल आपके बारह फुट लंबे होते थे। इन हलों का अगला हिस्सा छोटे छोटे पहियों पर टिका होता था और उन्हें छह बैल या फिर घोड़े खींचते थे। बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में विशाल मैदानी क्षेत्रों के किसान इस सख्त जमीन को ट्रैक्टर और डिस्क हलों की मदद से गेहूं की खेती करने के लिए तैयार करने में जुटे थे। इसे आप देख रहे होंगे चित्र में। यह आपका साइरस मैककॉर्मिक द्वारा अठारह सौ इकतीस में बनाया गया रीपर है। फसल काटने के बाद उन उसकी कटाई का नंबर आता था और अठारह सौ तीस से पहली फसल कटाई के लिए हंसिए का इस्तेमाल किया कर जाता था। आप लोगों ने देखा होगा इसे। यह एक ऐसा काम है जिसे सैकड़ों स्त्री पुरुष स्त्री पुरुष मिलकर एक साथ लगकर करते थे। लेकिन अठारह सौ इकतीस में साइरस मैकॉर्मिक ने एक ऐसे औजार का आविष्कार किया जो एक ही दिन में इतना काम कर देता था जितना कि सोलह आदमी हंसिए के साथ भी कर सकते थे। इस तरह बीसवीं शताब्दी के शुरू होते होते अमेरिका के ज्यादातर किसान फसल काटने के लिए कंबाइंड हार्वेस्टर्स का इस्तेमाल करने लगे। इस म, इन मशीनों की सहायता से पाँच सौ एकड़ के खेत की कटाई का काम सिर्फ दो सप्ताह में ही निपटाया जा सकता था। आप भी देखते हैं हार्वेस्टर को।
कि जितना आपके मजदूर दस दिन में पंद्रह दिन में करेंगे मिलकर, अब तो भूसा वाला भी हार्वेस्टर आ चुका है आपका, यानी कि एक तरफ आपका गेहूं निकलेगा, दूसरी तरफ भूसा, और आपका खर्च भी कम आता है इसमें। तो आप किस लिए मजदूर लगवाएंगे? और एक सुरक्षित नहीं रहेगी फसल, कब पानी गिर जाए, कब कुछ आंधी तूफान आ जाए, इसलिए लोग अब अधिकतर इसी का प्रयोग करते हैं। ठीक है। विशाल मैदानों के अमीर किसानों के लिए यह मशीन बहुत महत्वपूर्ण बन गई। गेहूं के दाम आसमान छू रहे थे, उनकी मांग खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। इन मशीनों से जमीन के बड़े टुकड़ों पर फसल काटने, ठूंठ निकालने, घास हटाने और जमीन को दोबारा खेती के लिए तैयार करने का काम बहुत आसान हो गया था। यह सारा काम मशीनें बहुत जल्दी कर डालती थी, इसलिए मानव श्रम का भी की भी बहुत आवश्यकता नहीं पड़ती थी। विद्युत से चलने वाली ये मशीनें इतनी उपयोगी थीं कि उनकी सहायता से सिर्फ चार व्यक्ति मिलकर एक मौसम में दो हज़ार से चार हज़ार एकड़ भूमि पर फसल पैदा कर सकते थे। कितने लोग? चार व्यक्ति। आपने देखा होगा अभी अभी कुछ ही दिन पहले एक आर्टिकल निकला हुआ था न्यूज़पेपर में कि एक व्यक्ति सौ पशुओं की देखभाल कर सकता है। अब ऐसी ऐसी तकनीकी आ गई है, यानी कि सौ भेड़ अगर गाय वो पाल रहा है तो उसकी वो रखवाली उनकी देखरेख कर सकता है। दूध लगाने के लिए मशीन आ चुकी है, और जो आप उनके लिए खाना बनाते हैं उसके लिए भी मशीनें उपलब्ध हैं, तो आराम से एक आदमी कर सकता है इसमें। फिर आपका इस समय गरीब गरीब जो जनता थी इसका क्या हाल हुआ है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। गरीब किसानों के लिए मशीनें बर्बादी बनकर आई। बहुत सारे किसानों ने इन मशीन मशीनों को इस उम्मीद के साथ खरीदा था कि गेहूं के दामों में पहले जैसी तेजी बनी रहेगी। इन किसानों को Bank आसानी से ऋण दे देते थे, लेकिन ऋण को चुकाना मुश्किल काम होता था। ऋण अदा न करने की स्थिति में बहुत सारे किसानों को अपनी जमीन से ही हाथ धोना पड़ सक जाता था। इसका मतलब होता था कि काम की नई नए सिरे से तलाश। एक बात आपको पता होगी कि गांव में साहूकार जो होता है वो ऋण तो दे देता है बहुत ही आराम से, लेकिन उसका ब्याज चुकाते चुकाते किसान की जिंदगी निकल जाती। समझ रहे हैं, वैसे ही ये, ये लोग थे आगे। लेकिन इस काल में रोजगार बहुत मुश्किल से मिल पाता था। बिजली चालित मशीनों के आगमन से मजदूरों की जरूरत काफी कम हो गई थी। इसके साथ ही उन्नीस सौ बीस के दशक के मध्य तक उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों और बीसवीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों की आर्थिक तेजी खत्म हो चली थी। महायुद्ध के उपरांत उत्पादन की हालत यह हो गई थी कि बाजार गेहूं से हटा आटा पड़ा था, लेकिन खरीदार ढूंढे नहीं मिलते थे। ज्यादातर किसानों के लिए यह संकट का समय था। गेहूं के भंडार बढ़ते जा रहे थे। गोदामों में खाद्यान्न भरा गोदाम जो रहते थे उसमें खाद्यान्न भरा रहता था। हालात यहाँ तक पहुंच गई कि गोदाम में रखे खाद्यान्नों को पशुओं को खिलाया जा रहा था। गेहूं के दाम गिरने से आयात बाजार ढह गया। उन्नीस सौ तीस के दशक की जिस महामंदी की का अक्सर जिक्र किया जाता है, उसकी पृष्ठभूमि भी में भी यही परिस्थिति का परिस्थितियां काम कर रही थी। इस मंदी का असर हर जगह देखने को मिल रहा था। अब जब आप समझ सकते हैं कि ज़्यादा उत्पादन होने लगी तो फिर मांग ना रह जाए तो यही दशा होगी ना। कभी कभी आप प्याज के बारे में सुनते थे, टमाटर के, कि लोग उन्हें रोड पर डाल दिए टमाटर, प्याज फेंक दिया गया, आलू फेंक दिए गए। तो जब मांग नहीं होती थी, यानी कि जब मांग ना हो और उत्पादन ज़्यादा हो जाए तो क्या करें लोग। रोटी की टोकरी से रेत के कटोरे तक का सफर देखते हैं। पश्चिमी कंसास में काला तूफान, ये आपकी चौदह अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस की घटना है। विशाल मैदानों में गेहूं की सघन खेती से कई समस्याएं पैदा हुई। उन्नीस सौ तीस के दशक में दक्षिण के मैदानों में रेतीली तूफान आने शुरू हुए। इन तूफानों की ऊंचाई सात हज़ार से आठ हज़ार फीट होती थी। गंदड़े कीचड़ की शक्ल में आने वाले इन तूफानों से चौतरफा तबाही फैल जाती थी। उन्नीस सौ तीस का पूरा दशक इन तूफानों से आक्रांत रहा। इस पूरे काल में ऐसा कोई दिन या वर्ष नहीं रहा जब इन रेतीले तूफानों ने तबाही न मचाई हो। जैसे ही आसमान में अंधेरा छाने लगता, रेत के तूफान शहरों और खेतों को चारों ओर से घेर लेते। तूफान के कारण सब कुछ अंधार अंधकारमय हो जाता था। फेफड़ों में धूल और कीचड़ी भरने से पशु भारी संख्या में कीचड़ भरने से पशु भारी संख्या में मरने लगते थे। रेतीली तूफान से खेत के खेत पट जाते थे और उनकी मेड़ रेत में गुम हो जाती थी। आप सभी ने सुना होगा, आटा की जो चक्की होती है वहाँ जो व्यक्ति काम करता है उसकी दस से पंद्रह साल उम्र घट जाती है। और जहाँ ये आपका देखा होगा आपने केसर मशीन लगी रहती है गिट्टी निकालने वाली, उस तरफ आपने इस तरह के तूफान देखे होंगे अक्सर। थोड़ी सी हवा चल जाए पूरा बादल दिखता भी नहीं है उस रेत की, रेत का जो उड़ान होती है उसके कारण। ठीक है, इस चित्र को आप देख रहे होंगे, डाउट डाउट सर्वायर्स अलेक्जेंडर हॉक का चित्र है। हॉक ने अपने चित्रों में रेतीली तूफान से होने वाली तबाही और मौत के तांडव को दर्शाया है। लाइफ मैगनी मैगजीन ने हॉक को रेतीले कटोरे का चित्रकार बताया था। देख रहे हैं ना, ये पशु, बकरी, यहाँ ट्रैक्टर देखिए धंस चुका है।
यह रेत नदी की सतह पर इस कदर जम जाती थी कि मछलियां सांस तक नहीं ले पाती थी और मैदानों में हर तरफ चिड़ियों और पशुओं की हड्डियां बिखरी दिखाई देती थी। उन्नीस सौ बीस के दशक में गेहूं के उत्पादन में क्रांति लाने वाले ट्रैक्टर और मशीन अब रेत के ढेरों में फंस कर बेकार हो गए थे। ये मशीनें इस हद तक खराब हो चुकी थी कि उनकी मरम्मत भी नहीं की जा सकती थी। तो इसी समय तो आपकी आर्थिक मंदी आती है उन्नीस सौ तीस की, आपको पता होगा। इस तबाही का कारण क्या था? रेतीले तूफान क्या क्यों पैदा हुए? तूफानों का एक कारण तो उन्नीस सौ तीस के दशक के आरंभिक वर्षों में पड़ने वाले सूखा था। कई वर्षों तक बारिश न होने के कारण तापमान बढ़ता जा रहा था, लेकिन रेत के ये सामान्य तूफान काले भयावह तूफान का रूप इसलिए ले सके क्योंकि जमीन के एक विशाल हिस्से पर लगातार खेती करने के कारण जमीन की ऊपरी परत काफी हद तक टूट गई थी। उस पर घास का नामो निशान नहीं बचा था। उन्नीसवीं सदी के आरंभिक वर्षों में गेहूं पैदा करने वाले किसानों ने जमीन के हर संभव हिस्से से घास साफ कर डाली थी। एक किसान ट्रैक्टरों की सहायता से इस जमीन को गेहूं की खेती के लिए तैयार कर रहे थे। रेतीले रेतीले तूफान इसी असंतुलन से पैदा हुए थे। यह सारा क्षेत्र रेत के एक विशाल का कटोरे में बदल गया था, यानी कि खुशहाली का सपना एक डरावनी हकीकत बनकर रह गया था। इस समय प्रवासियों को लगता था कि वे सारी जमीन को अपने कब्जे में लेकर उसे गेहूं की लहलहाती फसल में बदल डालेंगे और करोड़ों में खिलेंगे। लेकिन तीस के दशक में उन्हें यह बात समझ में आई और पर्यावरण के संतुलन का सम्मान करना कितना जरूरी है। आप समझ सकते हैं बाढ़ आने का कारण, तूफान आने का कारण पर्यावरण तो ही है, क्योंकि आपने देखा होगा जहाँ पेड़ पौधे हैं ज्यादा, उस समय अगर हवा चल भी रही है तो वहां धूल नहीं निकलेगी ना। पेड़ जो होंगे वो धूल को संभाल कर रखेंगे, धरती को रोक के रखेंगे। इसी तरह आप बाढ़ का भी देखते हैं, जिस क्षेत्र में पेड़ हैं उस तरफ बाढ़ कम आती है, क्योंकि पानी को एक संतुलन बना देते हैं पानी का, और बाढ़ नहीं आ पाती है। तो पर्यावरण संतुलन बनाना जरूरी है, क्योंकि जब पर्यावरण हमसे बदला लेता है तो किसी लायक भी नहीं छोड़ता। इसके कई आप उदाहरण भी देख सकते हैं। फिर अब भारतीय किसान और अफीम की खेती। आइए अब भारत की ओर चलें और देखें कि अठारहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों और उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत के ग्रामीण क्षेत्रों के में क्या चल रहा था, यानी कि क्या हाल था भारतीय किसानों का। जैसा कि आप सब जानते हैं, प्लासी के युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ और बक्सर का युद्ध आपका सत्रह सौ चौसठ में हुआ। इन दोनों युद्धों में भारत की हार हुई। जो भी शासक हुए भारत की, उनकी हार के बाद अंग्रेज एक महाशक्ति बनकर उभरे आपके भारत में, और यहाँ का शासन व्यवस्था भी अब उन्हीं के हाथों में आ चुकी थी। के बाद भारत में धीरे धीरे अंग्रेजी राज स्थापित हो चला था। औपनिवेशिक शासन के दौरान भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में आमूल बदलाव आए। अंग्रेज सत्ता के लिए राजस्व सरकारी आय का एक बड़ा स्रोत था। सरकार अपनी आय बढ़ाने के लिए भू राजस्व लगान की एक नियमित व्यवस्था करना चाहती थी। इस नीति के तहत राजस्व का दर तथा खेती की जोत बढ़ाने के प्रयास भी किए गए। जैसे जैसे खेती का क्षेत्र बढ़ता गया, वैसे वैसे जंगल और चारागाह कम होने लगे। किसानों और चारागाहों पर आश्रित समुदाय को इसके चलते कई समस्याओं का सामना करना पड़ा। अंग्रेजी सत्ता के कानून के तहत अब किसान जंगलों का मनचाहा प्रयोग नहीं कर सकते थे। सरकार ने जंगल और अन्य प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग पर कई तरह की पाबंदियां भी लगा दी थी। किसानों पर लगान जमा करने का दबाव हर समय बना रहता था। आपने ग्रामीण क्षेत्र में देखा होगा, जैसे क्या देखा होगा कि पशुओं को चराने के लिए काफी स्थान डाला जाता था कुछ समय पहले, लेकिन अब देख रहे हैं आप कि पहाड़ों को भी लोगों ने नहीं छोड़ा है, यानी कि पहाड़ों पर जाकर भी खेती करने लगे हैं लोग वहां भी। तो पशु, इसलिए पशु की संख्या कम रखने लगे हैं लोग, क्योंकि चराने के लिए सुविधा ना हो तो बढ़ा के भी क्या फायदा है। जिस तरह से हमें लगता है कि हमारी जनसंख्या बढ़ रही है, उस तरह से पशुओं की जनसंख्या नहीं बढ़ रही है। समझ सकते हैं आप, जिस तरह इंसान की जनसंख्या बढ़ रही है उस तरह पशुओं की जनसंख्या नहीं बढ़ रही है। तो इंसान से लालची कोई दूसरा जानवर हो भी नहीं सकता है। समझ, जानवर से बदतर स्थिति है हमारी। हम अपना धर्म कभी निभाते ही नहीं है। अब गाय को देखिए, गाय रख रहे हैं आप तो दूध देती है, कम से कम अपना धर्म तो निभाती है, लेकिन हम क्या करते हैं। आगे बढ़ते हैं। औपनिवेशिक काल के दौरान भारत के ग्रामीण क्षेत्र ने विश्व बाजार की मांग के अनुसार कई नई फसलों को उगाना शुरू किया था। उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों में नील जैसी व्यावसायिक फसलों की खेती इसी अंतर्राष्ट्रीय बाजार की मांग के फलस्वरूप शुरू की गई। यानी कि अंग्रेजों को जिस फसल की जरूरत होती थी वो उसी फसल पर जोर देते थे और हम पर जबरदस्ती उससे खेती करने का दबाव डालते थे। आपने देखा होगा चंपारण सत्याग्रह हुआ जो गांधी के द्वारा उन्नीस सौ सत्रह में, यही तो था नील की खेती को लेकर ही किसानों का आंदोलन तो था उसमें।
शताब्दी का अंत होते होते यहाँ के किसान गन्ना, कपास, जूट यानी कि पटसन, गेहूं और अन्य ऐसी ही निर्यात आधारित फसलें पैदा करने लगे थे। ये फसलें यूरोप की शहरी आबादी और इंग्लैंड स्थित लंकाशायर और मैनचेस्टर की कपड़ा मिलों की जरूरतों को पूरा करने के लिए पैदा किए जा रहे थे। भारतीय किसानों के लिए इस अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्य और व्यापार से जुड़ने का अनुभव कैसा रहा, इस बात को हम अफीम की खेती के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। इससे हमें खेतिहर लोगों पर औपनिवेशिक शासन के प्रभाव को समझने में मदद मिलेगी। साथ ही हम यह भी जान सकेंगे कि इस दौरान उपनिवेशों में बाजार व्यवस्था किस तरह काम करती थी। तो सबसे पहले देखते हैं चाय का शौक, चीन के साथ व्यापार। भारत में अफीम के उत्पादन का इतिहास चीन और इंग्लैंड के पारस्परिक व्यापार से गहरे रूप से जुड़ा है। अठारहवीं शताब्दी के आखिरी वर्ष आखिरी वर्षों के दौरान ईस्ट इंडिया कंपनी चीन से चाय और रेशम खरीदकर इंग्लैंड में बेचा करती थी। चाय की लोकप्रियता बढ़ने के साथ साथ चाय का व्यापार दिनों दिन महत्वपूर्ण होता गया। सत्रह सौ पचासी सत्रह सौ पचासी के आसपास इंग्लैंड में एक दशमलव पाँच करोड़ पौंड चाय का आयात किया जा रहा था और अठारह सौ तीस तक आते आते यह आंकड़ा तीन करोड़ पौंड को पार कर चुका। वास्तव में इस समय तक ईस्ट इंडिया कंपनी के मुनाफे का एक बहुत बड़ा हिस्सा चाय के व्यापार से पैदा होने लगा था। इस व्यापार की एक समस्या यह थी कि इंग्लैंड में इस समय ऐसी किसी वस्तु का उत्पादन नहीं किया जाता था जिसे चीन के बाजार में आसानी से बेचा जा सके। चीन का मंचू शासक विदेशी व्यापारियों को संदेह की दृष्टि से देखता था। शासकों को भय था कि व्यापारी स्थानीय राजनीति में हस्तक्षेप किया करेंगे और शासकों की सत्ता में अड़ंगा लगाने की कोशिश करेंगे। कुल मिलाकर मंचू शासक विदेशी वस्तुओं के लिए चीन के दरवाजे खोलने के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं थे। आखिर ऐसी स्थिति में पश्चिम के व्यापारी चाय के व्यापार को कैसे जारी रख सकते थे? व्यापार संतुलन कायम रखना उनके लिए एक बड़ी समस्या बन गया था। अभी भी आप लोग देखते हैं कि व्यापार संतुलन बनाए रखना हर देश की यही चुनौती रहती है। व्यापारी चाय के बदले चांदी के सिक्के यानी कि बुलियन दिया करते थे। आपने भी देखा होगा इस बात को कि शुरू में जब व्यापारी आए, ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे यहाँ आई, तो कहते हैं कि हमारा भारत सोने से पट चुका था, सोने चांदी से, यानी कि जो भी मसाला खरीदते थे इस समय वस्तु हमारे यहाँ से इंग्लैंड जाती थी, उसका भुगतान वो लोग सोने चांदी में किया करते थे। लेकिन सत्रह सौ संतावन चौंसठ के बाद यही उन्हें जागीर मिल गई, यानी कि हत्ता सत्ता हथियाली उन्होंने, तो अब उन्हें वहां से मंगवाने के कोई जरूरत नहीं थी सोना चांदी, बल्कि यहाँ से भेजने लगे उल्टा वो।
यहीं से कर वसूलते थे और यहीं से निर्यात खरीदते थे, निर्यात कर दिया करते थे, यानी कि अपने देश भेज दिया करते थे। चांदी के निर्यात को इंग्लैंड में अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता था। यह एक तरह से इंग्लैंड के खजाने को खाली करना था। इंग्लैंड में यह सार्वजनिक चिंता का विषय बन गया था। लोगों में यह भावना घर करने लगी थी कि खजाना खाली होने से देश में गरीबी फैल जाएगी और राष्ट्रीय संपत्ति हाथ से निकल जाएगी। इसी कारण व्यापारी चांदी का विकल्प ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। वे एक ऐसी वस्तु की तलाश में थे जिसे चीन के बाजार में बेचा जा सकता था। अफीम एक ऐसा ही उत्पाद था। चीन में अफीम की शुरुआत सोलहवीं शताब्दी में के प्रारंभ में पुर्तगालियों ने की थी, लेकिन अफीम को मुख्यतः औषधि के रूप में देखा जाता था। बहुत सी दवाइयों में इसका इस्तेमाल यानी कि अफीम का इस्तेमाल किया जाता था। चीन के शासक अफीम की लत को लेकर चिंतित थे। वहां के शासक ने औषधि के अलावा अफीम के उत्पादन और बिक्री पर रोक लगा रखी थी, लेकिन राजकीय पाबंदी के बावजूद अठारहवीं शताब्दी के मध्य में पश्चिम के व्यापारियों ने चीन में अफीम के अवैध व्यापार करना शुरू कर दिया, यानी कि चोरी चोरी छिपे। पश्चिम के व्यापारी चीन के दक्षिण पूर्वी बंदरगाहों पर अफीम लाते थे। वहां से स्थानीय एजेंटों के जरिए देश के आंतरिक हिस्सों में भेज देते थे और अठारह सौ बीस के आसपास अफीम के लगभग दस हजार कैट क्रेट अवैध रूप से चीन में लाए जा रहे थे। पंद्रह साल बाद गैर कानूनी ढंग से लाए जाने वाले इस अफीम की मात्रा पैंतीस हजार क्रेट का आंकड़ा पार कर चुकी थी। इस चित्र को देख रहे हैं, यहाँ आपका भारत है, दिख रहा है भारत, ये कोलकाता है, चीन हो गया, कैंटन, ये आपका इंग्लैंड लंदन हो गया। त्रिकोणीय व्यापार। अंग्रेज व्यापारी भारत से अफीम ले जाकर चीन में बेचते थे और चीन से इंग्लैंड को चाय का निर्यात करते थे। भारत और इंग्लैंड के बीच दो तरफा व्यापार होता था। उन्नीसवीं सदी के आरंभ में भारत ने इंग्लैंड को होने वाले हथकरघा निर्यात में गिरावट आने लगी। इसके स्थान पर कच्चे माल यानी कि रेशम, कपास तथा खाद्यान्नों का निर्यात बढ़ने लगा। इंग्लैंड भारत में अपने निर्मित माल भेजने लगा, जिसके परिणाम स्वरूप भारत के दस्तकारी उत्पादों का ह्रास होने लगा। ये आपका एशिया है, यूरोप हो गया, ये अफ्रीका है महाद्वीप। ये चित्र दिख रहा होगा आपको, ये चीन से आता भा चीन से भारत आए जहाज का चित्र है।
थॉमस डैनियल की कृति है। डैनियल अपने भतीजे विलियम डैनियल के साथ सत्रह सौ छियासी में भारत आए थे। वे दोनों पहले चीन गए थे। वहां कुछ समय बिताने के बाद वे कैंटन दक्षिण चीन से भारत पहुंचे थे। उनका जहाज भारत के एक बंदरगाह पर पंजीकृत था, लेकिन इस जहाज में से पूर्वी देशों के साथ व्यापार किया जाता था। चीन के साथ अफीम के अवैध व्यापार के लिए इसी तरह के जहाजों का इस्तेमाल आपका किया जा सकता किया जाता था। ये आपका पॉइंट है, इसे भी देख लेते हैं। अठारह सौ उनतालीस में चीन के शासक ने लिन जेसू को कैंटन के विशेष आयुक्त नियुक्त किया। लिन जेसू को अफीम का व्यापार रोकने की जिम्मेदारी दी गई। वह अठारह सौ उनतालीस के वसंत वसंत में कैंटन पहुंचा। जेसू ने पद संभालते ही अफीम के व्यापार में लगे सोलह सौ लोगों को गिरफ्तार करके करने के आदेश दिए और ग्यारह हजार पाउंड अफीम जब्त कर ली। इसके बाद लिन जेसू ने विदेशी फैक्ट्रियों को अफीम का स्टॉक खाली करने की हिदायत भी दी। इस कार्रवाई के तहत अफीम के दो हजार सॉरी बीस हजार कैट नष्ट किए गए। जेसू के कैंटन में विदेशी व्यापार पर रोक लगाने से इंग्लैंड ने चीन के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। अफीम युद्ध, जिसे आप लोग अफीम युद्ध के नाम से जानते हैं, ये आपका अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ बयालीस तक चला। मैं चीन को मुंह की खानी पड़ी, यानी कि चीन इसमें परास्त हो गया। उसे एक अपमानजनक संधि स्वीकार करनी पड़ी। संधि की शर्तों के अनुसार अफीम के व्यापार को कानूनी मान्यता दे दी गई। चीन के दरवाजे विदेशी व्यापार के लिए खोल दिए गए। इस युद्ध के बाद युद्ध से पहले लिन ने इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया को एक पत्र लिखा था, जिसमें अफीम के व्यापार की भर्त्सना की गई थी, यानी कि बुराई की गई थी। यहाँ लिन द्वारा महारानी को लिखे गए उस पत्र का एक अंश प्रस्तुत है। चीन में जो लोग अफीम की खरीद फरोख्त करते हैं या उसका सेवन करते हैं, उन्हें मृत्युदंड दिया जाना चाहिए। अगर हम अफीम बेचने वाले इन बर्बर लोगों के अपराधों की जांच करें तो उनकी हरकतों से देश को होने वाले नुकसान का जायजा लें तो इन लोगों को मृत्युदंड देना कहीं से गलत नहीं लगता है। आपका देश चीन से आठ या साठ या सत्तर हजार ली दूर है, यानी कि तीन ली एक मील के बराबर होती थी। इसके बावजूद इस इन बर्बर लोगों के जहाज अफीम के व्यापार के लिए चीन में आते हैं और भारी मुनाफा कमाते हैं। चीन के संपत्ति चीन की संपत्ति का ये बर्बर व्यापारी अपने हितों में दोहन कर रहे हैं।
इसका मतलब है कि इन बर्बर व्यापारियों को द्वारा कमाया गया धन वास्तव में चीन की संपत्ति है। इन लोगों को इस बात का कोई अधिकार नहीं है कि इस व्यापार के बदले वे चीन की जनता को यह खतरनाक नशीली दवा खिलाएं। मैं पूछना चाहता हूं कि आपकी नैतिकता कहाँ चली गई? मैंने सुना है कि इंग्लैंड में अफीम के सेवन पर सख्त रोक है। इसका कारण यह है कि आपका देश अफीम के खतरों को समझता है। यदि आप अपने देश का नुकसान नहीं करना चाहते हैं तो दूसरों दूसरे देशों का नुकसान करने का आप भी आपको कोई अधिकार नहीं है। भला चीन इस बला का शिकार क्यों? ये आपका लिया गया है सोयू तिंग और John Fairbank, Chinese response to the West उन्नीस सौ चौवन के पद से। ठीक है, पूरा पैराग्राफ। इस तरह यह हुआ कि जहां इंग्लैंड में चीन से आयात की गई चाय लोगों की जबान पर चढ़ने लगी, वहीं चीन की जनता अफीम की लत का शिकार होने लगी। यह लत समाज के सभी वर्गों, दुकानदार, सरकारी कर्मचारी, सेना के लोग, उच्च वर्ग और भिखारियों में भिखारियों में फैल गई थी। आपने देखा होगा कि माँ अपने बच्चों को भी अफीम खिलाती थी कि वो सो जाए, यानी कि उन्हें परेशान ना करें और वो अपना काम कर सकें। ये गरीबी में अधिकतर बार होता था क्योंकि उनके पास उस बच्चे को देने के लिए कुछ पोषण होता नहीं था, तो वो इसी का सेवन करवा देते थे। इससे क्या होता था कि बच्चे को नशा हो जाता था और कुछ समय के लिए बच्चा सो जाता था। अठारह सौ उनतालीस में कैंटन के विशेष आयुक्त लिन जेसू के अनुसार चीन में चालीस लोग अफीम का सेवन कर रहे हैं। कैंटन में रहने वाले एक अंग्रेज डॉक्टर के मुताबिक लगभग एक करोड़ बीस लाख लोग अफीम की लत की आदी हो चुके हैं। एक तरह जहां चीन अफीम अफीमचियों का देश बन गया, वहीं इंग्लैंड का चाय व्यापारी दिनों दिन प्रगति कर रहा है। इंग्लैंड का चाय व्यापार अफीम के इस अवैध व्यापार से हासिल की गई राशि का इस्तेमाल चाय खरीदने के लिए किया जा रहा था। यानी कि अब इंग्लैंड को अपने यहाँ से जो सोना चांदी था उसे देने की जरूरत नहीं पड़ती थी। यहीं से वो मुनाफा कमाते थे, यहीं से चाय खरीद कर अपने देश भेजते थे। फिर आपका अंग्रेज व्यापारी अफीम कहाँ से प्राप्त करते थे? अफीम के व्यापार में भारतीय किसानों की भूमिका यहीं से शुरू हुई थी। बंगाल विजय के बाद अंग्रेजों ने अपने कब्जे की जमीन पर अफीम की खेती शुरू की। जैसे जैसे चीन में अफीम का बाजार बढ़ता गया, वैसे वैसे बंगाल के बंदरगाहों से अफीम का निर्यात बढ़ने लगा। बताया था ना कि मांग और पूर्ति दो फैक्टर होते हैं किसी वस्तु के, ठीक है। यानी कि मांग बढ़ेगी तो उसका उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा आपको, उसकी कीमत भी आपको अच्छी मिलेगी।
सत्रह सौ सड़सठ से पहले भारत से केवल पाँच सौ पेटी यानी कि दो मन के बराबर अफीम निर्यात की जाती थी। मन की अगर बात करें तो मन भार की माप होती है। एक मन में आपके चालीस किलो होते हैं, एक सेर में एक किलोग्राम से कुछ कम होता है, लगभग आपका चालीस किलो होता है एक मन, ठीक है। सिर्फ चार वर्षों के भीतर यह मात्रा तीन गुना बढ़ गई। सौ वर्ष बाद अर्थात अठारह सौ सत्तर तक आते आते सरकार हर वर्ष लगभग पचास हजार पेटी अफीम का निर्यात करने लगी थी। इस समय दिनों दिन बढ़ते व्यापार को कायम रखने के लिए अफीम की मांग को बढ़ाना आवश्यक था, लेकिन यह काम आसान नहीं था। आखिर किसानों को अफीम की खेती के लिए कैसे तैयार किया जा सकता था? किसान अफीम के बोने के लिए तैयार नहीं थे। इसके कई कारण थे। सबसे पहले किसानों को अफीम की खेती सबसे उर्वर जमीन पर करनी पड़ती थी, यानी कि जो सबसे अच्छी भूमि हुआ करती थी उसी पर ये खेती, अफीम की खेती होती थी। खासतौर पर ऐसी जमीन पर जो गांव के पास पड़ती थी। आमतौर पर ऐसी उपजाऊ जमीन पर किसान दाल पैदा करते थे। अच्छी और और उर्वर जमीन पर अफीम बोने का मतलब दाल की पैदावार से हाथ धोना था। उन्हें दाल की फसल के लिए कम उर्वर जमीन का इस्तेमाल करना पड़ रहा था। खराब जमीन में दालों का उत्पादन ना के न केवल अनिश्चित रहता था, बल्कि उसकी पैदावार भी काफी कम रहती थी। दूसरी, बहुत सारे किसानों के पास जमीन थी ही नहीं। अफीम की खेती के लिए ऐसे किसानों को भूस्वामियों को लगान देना पड़ता था। बेन भूस्वामियों से बटाई पर ली गई जमीन पर अफीम उगाते थे। गांव के पास की जमीन की लगान दर बहुत ऊंची रहती थी। तीसरी समस्या क्या थी? अफीम की खेती बहुत मुश्किल से होती थी। अफीम के नाजुक पौधे को जिंदा रखना बहुत मेहनत का काम था। अफीम बोने के बाद किसान दूसरी फसलों पर ध्यान नहीं दे पाते थे। अंत में सरकार अफीम बोने के बदले किसानों को बहुत कम दाम देती थी। किसानों के लिए सरकारी मूल्य पर अफीम पैदा पैदा करना घाटे का सौदा होता, यानी कि जब आपको फायदा ना हो तो आप वो खेती किस लिए करेंगे, तो यही समस्या थी। फिर आपका किसानों को अफीम की खेती के लिए कैसे मनाया गया आखिर? किसानों को अफीम की खेती करने के लिए अग्रिम रकम दी जाती थी, यानी कि पहले ही रकम दे दी जाती थी। बंगाल और बिहार के ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब किसानों की एक बड़ी जमात ऐसी थी जो हर समय आर्थिक संकट में घिरी रहती थी। भूस्वामी का कर चुकाने या अपने लिए भोजन और वस्त्र का प्रबंधन करना उनके लिए हमेशा मुश्किल रहता था। अठारह सौ सत्तर के बाद गांव के मुखिया इन किसानों को अफीम पैदा करने के लिए अग्रिम रकम पेश करने लगे। और क्या हुआ करता था कि ये मुखिया अंग्रेजों से मिले रहते थे आपकी।
ऋण की सुविधा इन किसानों के लिए बड़ी राहत बन गई कराई। ऋण की सुविधा के चलते किसान न केवल अपनी तत्कालिक जरूरतों को पूरा कर पाते थे, बल्कि पहले से लिए गए कर्ज को भी अदा करने की हालत में आ जाते थे। लेकिन इस ऋण व्यवस्था के साथ एक खराब बात यह जुड़ी हुई थी कि ऋण लेते ही किसान गांव के प्रधान और सरकार के बंधुआ हो जाते थे। अगर आपसे आप किसी से ऋण लेंगे तो आप तो वही करेंगे ना जो वो बोलेगा सामने वाला। तो यही हाल किसानों का हुआ करता था हमारे। इन किसानों तक यह रकम अफीम के सरकारी एजेंटों के जरिए पहुंचती थी। ये एजेंट गांव के प्रधान को अग्रिम रकम देते थे और गांव का प्रधान इन किसानों को एक बार ऋण लेने के बाद किसान अफीम बोने से मुकर नहीं सकते थे। इस व्यवस्था के तहत किसानों को एक निश्चित क्षेत्रफल में अफीम बोनी पड़ती थी। फसल अफीम के एजेंटों द्वारा काटी जाती थी। एक बार फसल बोने के बाद उस पर किसान का कोई अधिकार नहीं रह जाता था। वह इस जमीन पर कोई दूसरी फसल भी नहीं उगा सकता था। इसे उस फसल को कहीं और बेचने की आज़ादी भी नहीं थी। साथ ही फसल के दाम एजेंटों द्वारा तय किए जाते थे। ये दाम हमेशा ही बहुत कम होते थे। ये स्थिति आप ग्रामीण क्षेत्र में देख सकते थे। जो साहूकार हुआ करते थे तो किसान उनसे ऋण लिया करते थे। उसके बाद क्या हुआ करता था कि फसल उन्हीं को बेचनी पड़ती थी। आपका जो भी अनाज होता था उनसे ही साहूकार खरीदते थे और स्वाभाविक सी बात है कि वो बहुत कम रेट खरीदते थे। अगर बाजार में आपका अन्य जगह बीस का बिक रहा है तो वो दस बारह पंद्रह का लेती थी किलो। ठीक है, समझ सकते हैं ये। जहां तक अफीम की खेती से होने वाली कम आय का सवाल है तो अफीम के दाम बढ़ाने से दूर की जा सकती थी, लेकिन इस मामले में सरकार का रवैया सकारात्मक नहीं था। वह खुद इस बात के पक्ष में थी कि अफीम का उत्पादन कम से कम लागत पर किया जाए और कलकत्ता के अफीम एजेंटों को अफीम ऊंचे दाम पर बेची जाए। कलकत्ता स्थित ये एजेंट इस अफीम को बेच को चीन भेजने की व्यवस्था करते थे। अफीम के इस क्रय और विक्रय का अंतर सरकार के खातों में जाता था। दूसरे शब्दों में यही सरकार का राजस्व होता था। अफीम पैदा करने वाले किसानों को इतना कम मूल्य दिया जाता था कि अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत तक आते आते किसान बेहतर दाम की मांग करने लगे थे और अग्रिम पेशगी लेने से इनकार करने लगे थे। बनारस के आसपास क्षेत्र में अफीम पैदा करने वाले किसानों ने तंग आकर इसकी खेती ही बंद कर दी थी। इसके बदले उन्होंने गन्ने और आलू की खेती अपना ली थी। बहुत सारे किसानों ने अपनी फसलों को घुमंतु व्यापारियों को बेच डाला था। वे व्यापारी किसानों को बेहतर दाम देते थे।
यहाँ आपका पॉइंट है, इसे भी देख लीजिए। अठारह सौ तैंतीस में इलाहाबाद के सहायक अफीम एजेंट ने लिखा, बोर्ड मानता है कि किसान अफीम पैदा नहीं करना चाहते। पिछले दो वर्षों के दौरान मैं जमुना के दक्षिणी जिलों में रहने वाले किसानों के संपर्क में रहा हूँ। मैंने यह बात महसूस की है कि यहाँ के सभी किसान इस व्यवस्था से नाराज हैं, वे इसे कतई पसंद नहीं करते। इस मामले में मैंने कई जगह पड़ताल की है और मेरा मेरा अनुभव है कि अफीम की खेती को किसान अभिशाप मानते हैं। वे अफीम की खेती अपनी मर्जी से नहीं बल्कि डंडे के जोर पर करते हैं। यह खेती कलेक्टर के आदेश के तहत शुरू की गई थी। लोग बा, बाग बताते हैं कि उनके साथ चपरासी बदतमीजी से पेश आते हैं और उनसे गाली गलौज भी करते हैं। किसानों की राय अफीम की खेती में उन्होंने नुकसान हुआ है। यह आपका लिया गया है बेनोय चौधरी की पुस्तक growth of commercial commercial agriculture in Bengal से। ठीक है, पूरा ही वाक्य। सत्रह सौ तिहत्तर तक बंगाल सरकार ने अफीम के व्यापार पर आधिपत्य जमा लिया था। सरकार के अलावा कोई बाहरी व्यक्ति यह व्यापार नहीं कर सकता था, यानी कि एकाधिकार हुआ करता था। आपने देखा होगा कि जाके अठारह सौ तेरह में ये एकाधिकार खत्म होता है और आपका चाय और चीन को छोड़कर उसके बाद आपका अठारह सौ तैंतीस में जाकर पूरी तरह से एकाधिकार खत्म होता है कंपनी का। अठारह सौ बीस के दशक में अंग्रेज सरकार ने पाया कि उनके क्षेत्र में अफीम का उत्पादन घटने लगा है, जबकि गैर ब्रिटिश इलाकों में अफीम की खेती खूब फल फूल रही थी। मध्य भारत और राजस्थान जैसे गैर ब्रिटिश क्षेत्रों में अफीम का उत्पादन बदस्तूर जारी था। इन क्षेत्रों में स्थानीय व्यापारी किसानों को बेहतर मूल्य देते थे और अठारह सौ बीस के दशक में या ये व्यापारी सशक्त दल बल के साथ व्यापार करते थे। अंग्रेजों की दृष्टि में यह व्यापार अवैध था, वे इसे तस्करी मानते थे, इस पर रोक लगाना चाहते थे। सरकार अफीम पर अपना आधिपत्य बनाए रखना चाहती थी, इसलिए उन्होंने रियासतों में तैनात अपने एजेंटों को इन व्यापारियों की अफीम जब्त करने और फसलों को नष्ट करने की आदेश दिए। जब तक अफीम का उत्पादन जारी रहा तब तक ब्रिटिश सरकार किसान और स्थानीय व्यापारियों के बीच यह टकराव चलता रहा। लेकिन इससे हमें यह अर्थ नहीं निकालना चाहिए कि औपनिवेशिक भारत में सभी किसानों की हालत अफीम की खेती करने वाले किसानों जैसी ही थी। औपनिवेशिक भारत में अन्य किसानों की हालात के बारे में हम एक अलग अध्याय में बात करेंगे। यानी कि सीधा सा मतलब था कि उन्हें सीधा सा अपना मतलब निकालना था अंग्रेजों को, फिर चाहे उसके पीछे किसानों की कोई भी दुर्दशा क्यों ना हो।
इसमें निष्कर्षतः क्या कहा जा सकता है? इस अध्याय में आपने पढ़ा है कि आधुनिक काल में विश्व के विभिन्न ग्रामीण क्षेत्रों में महत्वपूर्ण परिवर्तन आए। इन बदलावों पर न, बदलावों पर नजर डालते समय हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ये बदलाव हर जगह एक जैसे नहीं थे। ग्रामीण क्षेत्र के सभी वर्गों में इन परिवर्तनों का प्रभाव एक समान नहीं था। इन बदलावों से कुछ वर्गों के को लाभ हुआ, कुछ को नुकसान हुआ और आधुनिकीकरण का यह इतिहास सिर्फ वैभवपूर्ण ही नहीं था। इसे केवल बुद्ध वृद्धि और विकास की एक शानदार कहानी भर नहीं कहा जा सकता है। इस काल में लोगों को अपनी मूल जगह छोड़कर आजीविका की तलाश में अन्य स्थानों का रुख करना पड़ा। यह काल गरीबी, पर्यावरणीय संकट, सामाजिक विद्रोह, उपनिवेशिक निवेशीकरण और दमन का काल भी था। हमें इन बदलावों के विभिन्न पक्षों को समझने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि आधुनिक विश्व में खेतीहर जनता, किसानों ने इस स्थिति का मुकाबला अलग अलग ढंग से किया था। ये आप देख रहे हैं उन्नीसवीं सदी में अफीम की फैक्ट्री को गाजीपुर रेलवे स्टेशन ले जाते किसान हैं। कौन है? किसान है आपके। तो ये आपका अध्याय था छठवां, किसान और काश्तकार। ये आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं, इन्हें देख सकते हैं। टेलीग्राम आपकी सभी पी डी एफ हैं टेलीग्राम पर डली हुई हैं, वहां से जाकर डाउनलोड करके रख लें, ठीक है। सातवां चैप्टर होगा अगला हमारा इतिहास और खेल के बारे में, ठीक है।